यूटूब चैनल पंकज फिजिस गुलाटी चैनल पर नाकेवल ग्रेजुएशन एंड पोस्ट ग्रेजुएशन फिजिस के टॉपीज की सबसे असान एक्स्प्रेशन देखने को मिलती है बलकि आपको साथ के साथ ये भी बताया जाता है कि आपको एक्जाम में क्या और कैसे लिखके आना है ताकि आप सिरफ एक वीडियो देखके ही अपने नोट्स बना सकें और एक्जाम में बहुत अच्छे मास ला सकें तो स्टूडेंट्स आज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पाईए नोटिफिकेशन मेरी नई वीडियो का सबसे पहले इसी कैटिगरी मे आगे बढ़ते हुए आज हम बात करेंगे बी एसी फर्स एम इलेक्टिसिटी मैगनेटिजम एंड एलेक्ट्रोमेनेटिक क्योरी यूनिट फोर के एक और इंपॉर्टन टॉपिक के बारे में जिसका नाम है अनलिसिस ओफ एसी सर्केट के नाम से भी जानते हैं तो सुडें आज के इस टॉपिक में सबसे पहले हमने एक सीझ कॉंबिनेशन बनाना है किसकिस का एक रिजिस्टर लेना मैं आपको एक इंडॉक्तर लेना मैं और कपैस्टर लेना है इसे हमें फोर meditate करण के बीच में से एक करना है वह साथ के साथ इस एसी शर्केट का की की डियरिवेशन करनी है और लास्ट में हम इस एसी जिसकी एक्वेशन है यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर करेगा आई करेगा और रिजिस्टर और करेगा और यहां पर कर दिया इसको करेंगे लेक्टर सोर्स ऑफ सब्सक्राइब कर दिया एक सब्सक्राइब कर दिया एक सिरीज कॉंबिनेशन ऑफ रिजिस्टर इंड़क्टर एंड कपैस्टर के साथ जैसा कि आपको एक सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब कर रहा है तो सुडेंट इसके आगे जो थूरी होगी वह हम देखेंगे आने वाले सेक्शन के अंदर अगे बढ़ते हैं और करेंघ करते हैं वोल्टे ज्रॉप एक क्रॉज आघल एंड सी मिन्स यहार यह एक वैल्यू करनी है तो अपनाchl सकते हैं यूज using ohms law जो हमें कहता है voltage drop is equal to current multiply resistance अब capacitor में कितना current flow कर रहा है I current flow कर रहा है और capacitor जो है कितना opposition offer करता है to the flow of alternating current उसको हम बोलते है capacitive reactance और उसको हम denote करते है XC से तो यहां पर R की जगह यहां पर हम use करेंगे XC और XC की value क्या होती है आप जानते हैं one by omega c होती है तो मैं omega c जो है वो अपन में लिख देता हूं तो students क्या यह expression complete है यह expression complete नहीं है यहां पर हमें एक term से और multiply करना है और वो term होगी minus J क्योंकि हमें पता है एक capacitor के across जो voltage होती है वो current को और lag behind करती है by angle 90 degree तो यहां पर इसी जो है वो current से lag behind करेगी 90 degree तो उस चीज को शोग करने के लिए यहां पर हमें minus J से multiply करना पड़ेगा यह minus J क्या शोग कर रहा है यहां पर minus J यहां पर यह शोग कर रहा है जो इसी होगा वो आइस को lag behind करेगी by angle 90 degree तो आपको यहां पर लाइन लिखना ही पड़ेगी दा मुल्टिप्लिकेशन बाइट माइन जे ओन राइट साइड ऑफ एक्वेशन तो तो राइट साइड ऑफ एक्वेशन टू को हमने माइन जे से इसलिए मुल्टिप्लाइ किया है क्योंकि जो इसी होता है वो करण्ट आई से होता है यहां पर कितना करेगा और जो इंड्टर होता है वो कितना ओपोजिशन ओफर करता है तोगजा फ्लॉउफ अल्टरनेटिंग करण्ट वो ओफर करते है एक्सल अमॉंट ऑफ जिसको इंड्टिव र्यॉक्त सब्सक्रेगा कियोस्टिव सब्सक्षित कारोña लीड करती है तो चीज को करने के लिए यहां पर प्लस जैंग पर लगाना पड़ेगा आपको right-hand side of equation 3 में the multiplication by J on right-hand side of equation 3 is due to the reason that the voltage E-L leads the current by pi by 2 right-hand side of equation 3 को J से multiply किया गया है क्योंकि हमें पते है जो voltage होती है इंडक्टर के across वो current I को lead करती है आप तो चीज को शो करने के लिए हाँ पर हमने प्लस जे से मुल्टिप्लाई किया है तो सुडेंट्स यह लोट इसी की वैल्यू जो कि हमें पता है रजिस्टर के अक्रॉस जो वोल्टेज एंड कर्न्थ होते हैं वो सेम फेस में होते हैं उन्हें कोई भी फेस नहीं होता तो आपको simply आई मल्टिप्लाई आर लिखना है ना तो यहां प्लस जय से मल्टिप्लाई करना है यह हमारी फोर्थ एक्वेशन होगी तो students आगे देखे हैं, total voltage across the combination is given by, अब इस पूरे series combination के across कितना voltage drop होगा, that will be the sum of ER, EL and EC, so ER plus EL plus EC और यह तीनों का sum किस के बराबर होगा, applied voltage E के बराबर होगा, तो यहाँ पर आपको E is equal to लिखना पड़ेगा, so E will be equal to ER की value कितनी है, IR, EL की value कितनी थी, equation number 3 में J I omega L थी, और equation number 2 में EC की value कितनी थी, वो थी, minus J I by omega C, तो ER, EL और EC की value समनी हाँ, put कर दिया, और तीनों में से common ले लिजिए I, तो I common आजेगा, अंदर बचेगा, R plus J omega L minus J by omega C, I को कौन में ले जाए, ये, E by I is equal to R plus, इन दोनों में से J common ले ले लिजिए, J omega L minus omega C, और इसको हम बोलते हैं, E by I जो होता है, voltage by current जो होता है, वो एक परकार का resistance होता है, और यहाँ पर जो resistance होगा, उसको हम Z से denote करेंगे, और Z को बोला जाता है, complex impedance, इसके बारे में आगे और बात करेंगे, आने वाले sections के अंदर, ये हमारी equation number 5 है, तो students, आई आगे बढ़ते हैं, last section में हम 50 equation निकाल चुके थे, जो कि T, E by I is equal to R plus J omega L minus 1 by omega C equal to Z, ये हमारी 50 equation थी, Z को हम बोलते हैं, where Z is called complex impedance, whose magnitude is given by, अगर आपके पास कोई complex number है, Z equal to A plus I, तो हम कैसे निकालते हैं, mod of Z, that will be equal to square root of A square plus B square, means A square plus I, तो coefficient है, उसका square is उपर square root, तो उसी प्रकार से mod of Z कैसे निकाल सकते हैं, square root of R square plus square root of J का coefficient कितना है, omega L minus 1 by omega C, उसका square, ये हमारी होगी 6 equation, अगर हम Z को polar form में लिखना चाहें, तो कैसे सकते हैं, Z can be written in polar form as, Z is equal to mod of Z, means magnitude of Z cos theta plus J magnitude of Z sin theta, तो यहां से आप mod of Z common ले लिजिए, so Z will be equal to mod of Z cos theta plus J sin theta, तो यहां से अब क्या कर सकते हैं, अब हम क्या करेंगे, इस Z की value को यहां पर put करेंगे, और हमें पता है, इक की value first equation कितनी थी, वो थी, E not sin omega, E not E की पावर J omega T, तो वो दोनों values जो हैं, first equation वाली, first equation वाली, seventh equation वाली, fifth equation में यूज करेंगे, तो आप ना लिखेंगे, using one and seven in five way dead, तो आपने E की जगा लिखते में है, E not E की पावर J omega T, तो इसको नीचे लिखेंगे, आने वाले sections के अंदर, तो students आईए आगे पढ़ते हैं, आने last section में हम दो important equation निकाल चुके थे, वो कौन-कौन सी थी, एक तो हमने mod of z निकाला था, जो कि था square root of r square plus omega l minus one by omega c का square था, यह हमारी sixth equation थी, और eighth equation में हमने क्या निकाला था, E not E की पावर J omega T by mod z E की पावर J theta equal to i, यह हमारी eighth equation थी, तो यहां पर हम mod z की value put कर सकते हैं, यह वाली तो आप नहीं लिखेंगे, using six in eight, we get E not E not divided by mod z की value r square plus bracket start omega l minus one by omega c square, E की पावर J omega T और J theta उपर जाके minus J theta हो जाएगा, equal to i, तो यहां से आप क्या कर सकते हैं, E not, यह जो term आपको दिखाई दे रही है, यह है हमारा I not, इसको हम बोलते हैं, I not जो की होता peak value of ac, तो इसको हम I not put कर देंगे, E की पावर यहां से J common ले लेंगे, E की पावर J omega T minus theta is equal to i, where I not is equal to E not by square root of r square plus omega l minus 1 by omega c का square is called peak value of ac in rlc circuit, तो यह हमारी peak value है, alternating current की किसी भी rlc circuit में, तो students, यहां तक करने के बाद इसके आगे के जो steps बचे हैं, वो हम देखेंगे, आने वाले sections के आंदर, तो students, आईए आगे पढ़ते हैं, देखे, students, J की क्या value थी, J की value थी, R plus J omega l minus 1 by omega c, यह Z था हमारा, और J को हमें polar form में किस परकार से लिखा था, mod of Z cos theta plus J mod of Z sin theta, तो students, अगर हम compare करें, दोनों तरब real part and imaginary part, तो हमें क्या मिलेगा, अगर हम real part को compare करें, यहाँ पर real part क्या है, R है, that will be equal to, यहाँ गा real part क्या है, means, बिना J वाला part कौन से है, mod of Z cos theta, तो R will be equal to mod of Z cos theta, अगर हम compare करें, real parts, दोनों तरफ, तो हमें यह मिल जाएगा, तो students, अगर हम imaginary parts compare करें, यहाँ पर J का coefficient क्या है, ओमेगा L minus 1 by omega C, omega L minus 1 by omega C, that is equal to, यहाँ पर J का coefficient क्या है, mod of Z sin theta, mod of Z sin theta, यह हमारी 10th equation है, यह imaginary parts को compare करके, आपको मिल जाएगा, imaginary parts compare करके आपको यह मिल जाएगा, अब हमें क्या करें, यह हमारी 11th equation होगी, तो students, इस equation के base पे हमारे 3 special cases बनेंगे, उन cases को हम 1 by 1 discuss करेंगे, आने वाले sections के अंदर, students, last section बे हमने 10th theta की value निकाले थी, जो कि क्या थी, omega L minus 1 by omega C by R, यह हमारी 11th equation थी, और first equation क्या थी, E is equal to E naught E की पावर J omega T, और current की equation क्या निकली थी, RLC circuit मे, I is equal to I naught E की पावर J omega T minus theta निकली थी, इसको उन 12 equation मान लेते हैं, तो students, पहला case discuss करते हैं, एक omega L is greater than omega 1 by omega C, अगर omega L greater than हुआ 1 by omega C से, तो आपका जो 10th theta होगा, वो positive होगा, क्योंकि यह term बढ़ी होगी, यह छोटी होगी, तो 10th theta की values greater than 0 निकलेगी, 10th theta greater than 0 होगा, तो उस case में theta जो है, वो positive होगा, अगर theta positive हुआ, तो जैसे कि आप 1st और 12 equation को compare करके देख सकते हैं, 1st equation में EMF का face कितना है, omega T है, और current का face कितना है, 12 equation में omega T minus theta है, तो इस case में current जो होगा, वो voltage को lag करेगा by angle theta, और आप यह भी कहा सकते हैं कि voltage जो है, वो current को lead करेगी by angle theta, तो फहले case का result यह निकलेगा, in this case, 10th theta and hence theta will be positive, इस case में 10th theta positive होगा, इसका मतब theta भी positive होगा, in this case, alternating EMF E across the combination leads the current by angle theta, अगर हम इन जन्वों equation और compare करें, तो हम देख सकते हैं कि E का face omega T है, और I का face omega T minus theta है, means EMF जो है, वो current को lead करेगी by angle theta, आइए draw करते हैं, first case का facer diagram, तो सबसे पहले हम current को draw करते हैं, यह हमारा current है, मालीजिए, क्योंकि हमें पता है, कि जो resistance के across voltage होती है, वो same face में होती है, तो same face में बनाने के लिए, यह हमारा I है, और same face में voltage होगी, उसको हम denote करते हैं, maximum voltage across resistance को हम denote करते हैं, E0R से, तो students हमें पता है, inductor के across voltage होती है, वो current को lead करती है, वो angle 90 degree, तो यह inductor के across voltage होगी, maximum voltage across inductor, उसको हम denote करते हैं, E0L से, यह 90 degree आगी होगी current से, और students हमें पता है, capacitor के across voltage होती है, वो current से lag भी हैंड करती है, बाइंगल 90 degree, यह है maximum voltage across capacitor, जो कि 90 degree पीछे रहेगी, अब students, यहाँ पर हम आप तीन voltage हैं, E0R, E0L, E0C, हमें इन तीनों का resultant निकाल रहे हैं, पहले हम इन दोनों का resultant निकालेंगे, मालेंजी students यह vector जो है, वो 20 है, यह 10 है, तो resultant कैसे निकालेंगे, 20 minus 10, और वो किसकी direction में होगा, maximum वाले के direction में होगा, E0L, यहाँ पर E0C से बढ़ा है, तो उस case में, जो resultant होगा, वो इस direction में होगा, और जो resultant होगा, इसको हम O point मान लेते हैं, इसको हम P point मान लेते हैं, तो O P हमाले resultant होगा, and that will be equal to E0L minus E0C. तो students, दो vectors को हमने single vector में convert कर दिया, O P में convert कर दिया, अब हमें इसका और इसका resultant निकालना, तो उसके लिए में क्या करना पड़ेगा, एक parallelogram draw करना पड़ेगा, यह हमने parallelogram draw कर दिया, और इसका जो diagonal होगा, that will give you resultant EMF across the combination, and that will be equal to E0, and E0 किसके बराबर होगा, अगर हम Pythagoras theorem लगाएं, अगर यह हमारा E0L minus E0C है, तो यह भी हमारा E0L minus E0C हो जाएगा, तो Pythagoras theorem लगाके इस diagonal की value क्या निकलेगी, that will be equal to square root of base का square, plus perpendicular का square, perpendicular हमारा यह है, E0L जहां बड़े बलकर लगारें पड़ेगी हमें, minus E0C का whole square, जहां पर पूरा square root, तो students यह आगया हमारा पास, इसके इसी expression को use करते हुए, हम next section में find करेंगे, impedance of RLC circuit for case 1, students, last section में यहां तक निकाल चुके थे, E0 is equal to square root of E0R square, plus बड़ी बेकर start E0L minus E0C का whole square, तो वही मैंने यहां पर लिग दिया, अब इसको हम solve करते हैं, E0R maximum voltage across the resistance, हम कैसे निकाल सकते हैं, that will be equal to I0 multiply R, current multiply resistance का square, plus अब यहां पर E0L, E0L क्या होगा, maximum voltage across inductor, वहां कैसे निकाल सकते हैं, I0 multiply XL, हम I0 क्यों रहे हैं, क्योंकि I0 जो है, वो है peak value of current, वही आपको यहां पर लेना पड़ेगा, क्योंकि हम maximum voltages की बात कर रहे हैं, आपर minus I0 XC, that will be E0C का whole square, अब तीनों में से जो है, I0 का square common आएगा, और I0 का square common लेंगे, अगर आप square root में से, तो वो I0 बनके बाहरा आएगा, E0 will be equal to I0 square root of R square, plus XL minus XC का square आजाएगा, तो I0 का कौन में ले जाते हैं, E0 by I0 is equal to square root of R square, और XL क्या था हमारा, omega L minus XC क्या था हमारा, 1 by omega C का square, that is equal to O, और E किस की value थी, mod of Z की value थी, और इसको हम बोलते हैं, impedance of RLC circuit, तो first case का हमने facer diagram भी draw कर लिया, और साथ के साथ impedance भी निकाल लिया, बाकी दो cases की बात करेंगे, हम आने वाले sections के अंदर, तो students, आईए बात करते हैं, case number 2 की, case number 2 हमारा, when omega L is less than 1 by omega C, case 1 का विखूल opposite है, case 1 में, omega L is greater than 1 by omega C, हमने माना था, अब हम let कर रहे हैं, omega L is less than 1 by omega C, तो उस case में, omega L 1 by omega C से less हुआ, तो ये term negative हो जाएगी, means 10 theta less than 0 हो जाएगा, 10 theta less than 0 होगा, means theta जो है पर negative निगल गया, अगर theta negative होगा, तो यहाँ पर plus का sign आजाएगा, और अगर हम first और 12 equation को compare करें, इस case में यहाँ plus का sign हो जाएगा, जोगि theta जो है negative हो गया है, और पहले जो negative sign था, तो यहाँ plus हो जाएगा, तो इस case में E का face होगा, omega T और current का face हो जाएगा, omega T plus theta, means इस case में जो current होगा, वो EMF को lead करेगा by angle theta, तो इस case का result का निकलेगा, in this case alternating current in RLC circuit, will lead the EMF by angle theta, तो इस case में current जो है, वो EMF को lead करेगा by angle theta, तो इस case का जो facer diagram बनेगा, वो किस परकार से बनेगा, सबसे पहले हम draw करेंगे current की value, current की value होगी, यह I0 maximum current और resistance के across, जो voltage drop होगा, maximum voltage drop होगा, E0R, that will be in face with the current, क्योंकि यह दोनों जो है, वो same face में होती है, I0 vector जो है, हमेशा E0R छोटा बनाना है, क्योंकि I0 जो होता है, वो होता है, E0R divided by R, तो students, I0 is E0R divided by resistance, तो I0 vector जो है, हमेशा E0R दे छोटा ही बनाना है, आपने, इस case में, omega L जो है, वो omega सी ते छोटा है, तो means voltage drop जो होगा, एंड़क्टर के across, वो कम होगा, as compared to voltage drop across capacitor, तो इस case में, आपको E0 vector जो है, वो छोटा बनाना है, यह हमारा है E0L, तो कि E0L जो है, वो I0 को 90 degree lead करेगा, तो आपको 90 degrees को आगे बनाना है, और इस case में, जो voltage drop होगा, maximum voltage drop across capacitor, वो ज्यादा होगा, तो कि इस case में, इस case में, आपको यह वाला vector बनाना है, और यह छोटा बनाना है, पिछली बार हमने उल्टा किया था, यह बड़ा बनाया था, और यह छोटा बनाया था, इस चीज़ का में ध्यान रखना है, बारिकी से exam के अंदर, तो यह आपका E0C होगा, तो इन दोनों कर जो resultant होगा, वो बड़े वाले vector की तरफ होगा, और इन दोनों कर जो resultant कैसे निकालेंगे, इस vector में से यह वाला vector minus कर देंगे, तो आपके पास इतना बचेगा, इतना बचेगा, तो इसको थोड़ा और बढ़ा बना लेजिए, तो इस में से, इस बड़े वाले vector में से इतना पार्ट, यह वाला पार्ट में मैनिस कर दिया, तो इतना पार्ट बचेगा, इसको हम O माहल लेते हैं, इसको हम P माहल लेते हैं, तो O P vector जो होगा हमारा, that will be the resultant, and that will be equal to E0C minus E0L, बढ़े वाला vector E0C में से आपने छोटे वाला vector E0L minus करना है, तो यह resultant निकल गया, तो आपने इसका O P का और इसका resultant find करना है, तो हम कैसे find करेंगे, अगेन हम यहाँ पर एक parallelogram draw करेंगे, इसको मैं यहाँ लिख देता हूँ E0R को उपर, इसको आप dotted मैंना लिजिएगा, तो इन इस parallelogram को जो diagonal होगा, इस parallelogram को diagonal होगा, that will give you resultant voltage E0, और अगर यह हमारा E0C minus E0L है, यह वाला vector तो यह भी इतना हो जाएगा, तो अगर आप पाइतकोर स्थम लगा के E0 की value निकालेंगे, तो E0 की value जो निकल जाएगी, वो निकल जाएगी, इस case में E0R car square plus बड़ी ब्रेकर start E0C minus E0L car square, तो student जब आप इसको solve करेंगे, जैसे हमने first case में solve किया था, तो solve परके आपको impedance की value मिल जाएगी, और E0 by I0 का expression आपके पास निकलाएगा, जैसे हमने first case में किया था, सारे साथ वही follow करने है, तो इस case में आएगा square root of R square plus 1 by omega C minus 1 omega L, whole square equal to mod Z is impedance of RLC, तो students, यहाँ पर omega, पहले case में omega L minus 1 by omega C आपकी बार, 1 by omega C minus omega L आएगा, बस यही फारक है, तो students, second case में complete होगे, इसके बाद हम discuss करेंगे, third and last case of this topic mix section के अंदर, तो students, आईए बात करते हैं, last case की, इस case में आप हैडिमा है, case number 3, when omega L is equal to 1 by omega C, अगर यह दोनों terms बराबर हो गई, तो यह term 0 हो जाएगी, तो 10 theta 0 हो जाएगा, इसके हम theta 0 हो जाएगा, 10 theta 0 कब होता है, 0 पे होता है, then 10 theta is equal to 0, and then theta is equal to 0, अगर theta यहाँ पर 0 पूट कर दिया जाए, यहाँ पर originally जो हमें equation कालती हो, माइने theta के साब निगा लीती है, अगर यहाँ पर theta को 0 पूट कर दें, तो यहाँ का EG power J omega T रह जाएगा, तो इस case में यह वाला face और यह वाला face जो है, वो same हो जाएगा, इसका मतलब alternating EMF and alternating current जो होंगे, इस case में, इस RLC circuit के अंदर वो दोनों same face में होंगे, आईए इसका वो draw करते हैं face वार diagram, सबसे पहले हम draw करेंगे current की value, यह है I zero maximum current in the circuit और जो resistance के अंदर वोल्टेज होती है E zero R वो current के साथ same face में होती है, तो यह वाला vector भी इस डिरेक्शन में बनेगा आई zero जो हमेशा E zero R वेक्टर से छोटा बनाना है, क्योंकि इस case में omega L और one omega C दोनों बराबर है, means inductive reactance and inductive capacitance दोनों बराबर है, तो इस case में जो maximum voltage drop होगा across inductor and capacitor वो भी सेम होगा क्योंकि दोनों के अंदर current same flow कर रहा है, अगर दोनों के reactance सेम है तो उनके across voltage drop भी सेम होगा, तो इस case में आपने E zero vector जो कि 90 degree आगे होगा current से यह वाला vector और यह वाला vector equal length के बनाने है, इस चीज़ के आपने धान रखना है, यह वाला vector equal length के होने चाहिए, examiner को साफ लगना चाहिए है कि आपने equal length के बनाए है, यह 90 degree आगे है और यह 90 degree पीछे है, तो यह दोनों वेक्टर जो है यह दूसरे को cancel कर देंगे और इस case में जो net voltage होगी वो सिरफ E zero R के बराबर होगी क्योंकि यह दूनों voltage is equal and object है यह दूसरे को cancel out कर देंगी, तो इस case में जो net voltage होगी E zero that will be equal to maximum voltage across resistance E zero R that is equal to I naught multiply R, तो इस case में अगर हम E naught by I naught का जो ratio निकालेंगे वो हमारे पर R के बराबर निकल के आएगा और E naught by I naught के ratio को हम Z से denote करते हैं या फिर आप कहलो mod Z से denote करते हैं, तो इस case में जो हमारा impedance निकल के आएगा, वो minimum निकल के आएगा और current जो है, वो maximum होगा इस case में और यह condition हम use करेंगे series resonant circuit वाले case में, जब हमारा omega L जो है 1 by omega C के बराबर हो जाएगा, यह condition हम use करेंगे series resonant circuit के case में, तो students यह है आपका RLC circuit इसमें आपको 3-3 phase diagram बनाने है corresponding to 3 different cases और जो मैंने आपको यहां बताया वो सब कुछ लिखते आना है maximum 8 marks का और minimum 6 marks का question आएगा, तो जितना मैंने आपको बताया अगर आप सब लिख आते हैं तो आपको 100% जो है वो पूरे marks ही मिलेंगे, तो students I hope आपको आपको अचका topic जो है वो अच्छे समझाया होगा, मिलेंगे किसी और important topic of unit 4 के साथ, till then thank you so much.